हेलो फूड स्टार व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाने वाले हैं वेज गोभी मटर कीमा। जी हाँ, ये बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है, बहुत मज़ेदार बनती है और खाने में तो इतनी यमी है कि बस उंगलियां चाटते ही रह जाएंगे। तो इसको कैसे बनाया है इजी तरीके से, इसको देखते हैं हम। तो अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा लीजिए न्यू नोटिफिकेशंस के लिए और वीडियो को शेयर करिए। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ली है कढ़ाई। कढ़ाई में डाला है तीन से चार चम्मच रिफाइंड ऑयल और उसमें डाला है आधा चम्मच जीरा। जीरे को हम अच्छे से चटकने देंगे और जैसे ही जीरा चटक जाएगा इसमें डालूंगी एक चम्मच ग्रेट करा हुआ लहसुन का। और आपको अगर लहसुन का फ्लेवर बहुत ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, पर गोभी में अदरक का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया रहता है, तो इसलिए मैंने दो चम्मच भरकर अदरक और दो हरी मिर्ची को जो है अच्छे से चॉप्ड कर लिया था, तो वो डाला है। तो दो चम्मच अदरक, एक चम्मच हरी मिर्ची, एक चम्मच ग्रेटेड लहसुन। तो इसको हम अच्छे से थोड़ा सा सौटे करेंगे एक मिनट के लिए। जैसे ही हल्का सा सौटे हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे, मैंने प्याज डालेंगे। मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप कर लिया था, चॉप करके ही डालेंगे, इसको हम पीस कर या ग्रेट कर कर नहीं डालेंगे। तो अब हम इसको अच्छे से ब्राउन कर लेते हैं। तो इसको भूनने में कम से कम हमें चार से पाँच मिनट लगेंगे और अच्छे से हम इसको भून लेंगे। तो अभी हमारा जो मसाला है अच्छे से भून गया है, थोड़ा सा और ब्राउन हो जाएगा। तो ये देखिए थोड़ा सा और ब्राउन हो गया। तो मैं इसमें डालूंगी स्वाद के अनुसार नमक, एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा चटपटा बनेगा मज़ेदार। तो इसमें हाफ टी स्पून हल्दी और एक ही चम्मच टीस्पून सूखा पिसा धनिया। तो इन सबको डालने के बाद हम एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए हम इसमें दो से तीन चम्मच पानी डाल देंगे ताकि जब हम मसालों को भूनें तो वो जल्दी से जल ना जाए, बल्कि आराम से वो कुक हो जाए, उसका फ्लेवर अच्छे से इस मसाले में हो जाए। तो अभी हमने क्या करा है, दो चम्मच पानी डाला है और उसको हम मिक्स कर रहे हैं। तो कलर देखिए कितना बढ़िया आया है, बढ़िया सा मिक्स हो गया है, पानी बिल्कुल सूख गया है। तो अब मैं इसमें डालूंगी दो छोटे टमाटर जिसको मैंने चॉप कर लिया है। इसमें टमाटर हमें थोड़ा कम ही रखना है, बहुत ज़्यादा टमाटर हमने नहीं डालना, क्योंकि ये जो बनेगा ना कीमा बहुत ही बढ़िया बनेगा। जो veg keema है, लोग नॉन वेज खाते हैं, हम veg keema बनाएंगे और वो भी बहुत ही मज़ेदार। अब हम इसको अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे जब तक कि टमाटर अच्छे से कुक ना हो जाए।
टमाटर का पकना बहुत ज़रूरी है। टमाटर को अच्छे से पकने दीजिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा। तो अच्छे से टमाटर पक गया है। अब मैं इसमें एक बड़ी कटोरी भरकर मटर की डाल रही हूँ। आजकल फ्रेश मटर आता है, वो डालिए, फ्रोज़न लेना है फ्रोज़न ले लीजिए। एक बड़ी कटोरी भरकर मैंने इसमें मटर डाला है और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और साथ में ही डाल दूँगी दो से तीन चम्मच पानी के। इससे क्या होगा, थोड़ा सा मटर जो है जल्दी गल जाएगा और नीचे लगेगा भी नहीं। तो अब हम क्या करेंगे, इसको मिक्स करके और हम इसको ढक देंगे कम से कम तीन से चार मिनट के लिए। तो तीन से चार मिनट के बाद जब मैंने चेक करा तो हमारे मटर बहुत अच्छी तरह मिक्स हो गए हैं। हम इसको एक बार हिला लेते हैं। मटर भी पक गए हैं, मसाला अच्छे से लिपट गया है, सब अच्छे से पक गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे पत, बंद फूल गोभी। तो फूल गोभी को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है, मोटे वाले कद्दूकस से कद्दूकस किया है। तो ये एक बड़ा फूल गोभी का था, मैंने कद्दूकस करा है और अब मैं इसको इसमें मिक्स कर दूंगी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको पका लेंगे जब तक ये जो मसाला है हमारा वो ऑयल ना छोड़ दे। तो तब तक पकाएंगे इसको। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसको दो से तीन मिनट के लिए ढक भी दूंगी। गोभी जो है ग्रेट करी हुई है तो जल्दी पक जाती है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ढक दिया है दो से तीन मिनट के लिए। दो तीन मिनट के बाद जब हम चेक करेंगे तो ये देखिए बढ़िया सा गोभी जो है हमारी मिक्स हो गई है सारे मसालों में। और अब मैं इसको खुले में कम से कम एक से दो मिनट के लिए और पकाऊंगी, भूनूंगी यानी कि अच्छी तरीके से। और साथ में ही मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा ये गरम मसाला, आधा चम्मच के आसपास, टीस्पून, आधा चम हाफ टी स्पून। और साथ में ही इसमें डालूंगी हरा धनिया और साथ में इसमें डाल देंगे अदरक लंबा कटा हुआ पतला पतला। इसमें अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, डालिएगा ज़रूर। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम खाएंगे गर्मा गर्म पराठों के साथ, चपाती के साथ, या आप इसके पराठे भी बना के खा सकते हैं, सैंडविच भी बना के खा सकते हैं और समोसे भी बना सकते हैं। है ना मज़ेदार, तो ज़रूर खाइएगा।